अस्सलाम वालेकुम जी। सो अभी तक हम लोग डिफरेंट होराइजन लाइंस को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि होराइजन लाइंस किसी इमेज के अंदर कैसे फाइंड की जा सकती हैं, वैनिशिंग पॉइंट्स क्या होते हैं और इमेजेस के अंदर वैनिशिंग पॉइंट्स किस तरह से निकाले जा सकते हैं। इसके अलावा जी डिफरेंट आई लेवल से ऑब्जेक्ट्स कैसे नज़र आते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक इमेज है और एक हम एक ऐसा Composite क्रिएट करना चाहते हैं जिसमें हम यहाँ पे एक पर्सन को प्लेस करना चाहते हैं। तो इसके लिए बड़ा ज़रूरी है जो चीज़ हमने अभी तक अंडरस्टैंड की है कि दोनों इमेजेस की होराइजन लाइन सेम होनी चाहिए, दोनों सेम आई लेवल से कैप्चर्ड इमेजेस होनी चाहिए ताकि हमारे पास बेहतर रिज़ल्ट आ सके। तो यहाँ पे मेरे पास डिफरेंट इमेजेस हैं, तो इन इमेजेस में से हमने ये देखना है कि कौन सा person is best for our composite. तो इसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहले हम होराइजन लाइंस के ऊपर फोकस करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे इस इमेज को अंडरस्टैंड थोड़ा सा करने की कोशिश करें तो इसकी होराइजन कहाँ पे क्रिएट हो रही है, इसका आई लेवल कहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है, तो उसके लिए हम लोग इन लाइंस को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, मैं लेयर्स में जाता हूँ, लेयर्स में जाके एक नई लेयर क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे कोशिश करते हैं कि अगर इसका हम लोग होराइज़न इस सड़क की वजह से फाइंड करने की कोशिश करें तो हमें क्या मिलेगा। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली अगर हम बाकी लाइंस को भी लेके आएँ, जैसे कि आपको यहाँ पे कुछ लाइंस नज़र आ रही हैं, ठीक है, और ये आपको नज़र आ रही है। सो आई थिंक कि हमारा जो होराइज़न है वो यहाँ पे बनेगा। ठीक है जी, नेक्स्ट इमेज के ऊपर आते हैं कि इस इमेज में होराइज़न कहाँ से कहाँ पे बनेगा। एक तो बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज़ है और अंडरस्टूड सी चीज़ है और बड़ी सिंपल सी चीज़ है कि इमेज देखते ही आपको फ़ौरन पता चल जाता है कि इसका जो आई लेवल है वो कहाँ पे था, बिल्कुल लेवल पे था जहाँ से इमेज ली गई है, कैमरा थोड़ा सा नीचे था या कैमरा ऊपर था। तो यहाँ पे कैमरा थोड़ा सा नीचे है और नीचे होने का मतलब है कि इसका जो होराइज़न है वो भी थोड़ा सा नीचे बनेगा। सो इसका आई लेवल नीचे है तो इसकी जो होराइज़न लाइन है that is the horizon line. आगे आते हैं जी, इस इमेज की जो होराइज़न है that is totally in the middle of the image. तो यहाँ पे देख लेते हैं जी मिडल कहाँ पे है इस इमेज का, ये is the middle of the image. ठीक है, इसकी होराइज़न बिल्कुल मिडल में है और इसका होराइज़न यहाँ पे बनेगा।
ठीक है, और हमारे पास कोई और इमेज है तो उसको देख लेते हैं। और इसका होराइजन जी, अब हम लोग वापस आते हैं जी अपनी ओरिजिनल इमेज के ऊपर और इसका होराइजन देखते हैं जी, इसका होराइजन कहाँ पे बनता है। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही आप बाकी लाइंस को भी देख सकते हैं। सो यहाँ पे इसकी होराइजन लाइन क्रिएट होगी। तो almost it's inside the middle of the image. ठीक है, तो अब हमने कोशिश करनी है कि हम ऐसी इमेज को उठाएं जिसका horizon is in the middle of the image. ठीक है, तो अगर हम इस इमेज को देखें तो इसका जो मिडल है वो यहाँ पर है, तो इसकी होराइजन थोड़ी सी नीचे है। ठीक है, अगर हम इस इमेज को देखें इसका भी होराइजन लाइन नीचे है, इसका बिल्कुल मिडल में है। अगर हम इसको प्लेस करेंगे इसका Composite बहुत अच्छा बनेगा, इसका Composite बहुत अच्छा बनेगा और इस इमेज का Composite थोड़ा अजीब सा बनेगा। तो हम इस इमेज को देखते हैं, लेयर्स में जाते हैं, इसको अंडू करते हैं और इसको क्रॉप करके थोड़ा सा वहाँ पे मूव करते हैं। ठीक है जी, तो क्रॉप के लिए हमारे पास मल्टीपल टूल्स हैं। तो यहाँ पे मैं एक बड़ी रफ सी सिलेक्शन करूँगा। ठीक है जी, लैसो टूल मैं ले रहा हूँ और मैं इसकी बड़ी रफ सी सिलेक्शन कर रहा हूँ क्योंकि हम रख के देखना चाहते हैं कि हाउ इट लुक्स। तो यहाँ से जाते हैं जी इधर लेयर्स में जाके इन सबको अंडू कर लेते हैं, न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और यहाँ पे उसको पेस्ट करते हैं। ठीक है जी, इसको मूव करते हैं और इसका जो होराइजन है, let's do one more thing, हमें देखना पड़ेगा इसका होराइजन कहाँ पर है। सो यहाँ पे इसका होराइजन था तो हमने इस लाइन को उसके होराइजन के ऊपर प्लेस करना है। ठीक है, सो दोबारा से इसको पेस्ट करते हैं, आ, इसको यहाँ पे प्लेस करेंगे। ठीक है, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अब जब हम इसको रीसाइज़ करेंगे तो इसको रीसाइज़ करने के लिए मैं इसके इस पॉइंट को, इस एंकर पॉइंट को जिसके ऊपर ये रीसाइज़ होगा, इसका जो मिडल पॉइंट है, इसको मैं प्लेस कर लेता हूँ वैनिशिंग पॉइंट के ऊपर। ठीक है, अब जब मैं इसको रीसाइज़ करूँगा तो ये उसके अकॉर्डिंगली रीसाइज़ करेगा।
ठीक है। तो अगर ये दूर होता तो इसका ये एक्चुअल साइज़ होना चाहिए था, और अगर मैं इसको यहाँ पे प्लेस करने जा रहा हूँ तो इसका ये साइज़ होना चाहिए, ठीक है। तो वैनिशिंग पॉइंट के ऊपर इसको प्लेस करने का मकसद ये है कि जब हम इसको रीसाइज़ करें तो हमें बिल्कुल एक्यूरेट रिजल्ट्स मिले। तो अगर मैं इसको यहाँ से कमेंट करता हूँ सो कुछ इस तरह से आ, हमें इसका आ, जो रिज़ल्ट है वो मिलेगा कंपोजिट्स का, ठीक है। आ, यहाँ पे जो जूते हैं आ, उनकी जो पोजीशनिंग है वो थोड़ी सी डिफरेंट है, जिसकी वजह से हमें एक रियलिस्टिक इफेक्ट नहीं मिल रहा, आ, लेकिन बाकी जो एक पर्सन की पोजीशनिंग है वो आ, बहुत बेहतर है as compare to some other images. तो यहाँ पे एक आ, हमारे पास इमेज थी, वो बिल्कुल मिडल से ली गई थी, इसको भी वहाँ पे जाके प्लेस करके देखते हैं। इस इमेज को प्लेस करते हैं जी बिल्कुल मिडल के अंदर, और इसके बाद इसको रिसाइज़ करते हैं। इसका ये वाला जो पॉइंट है इसको वैनिशिंग पॉइंट पे प्लेस करते हैं, ठीक है। वैनिशिंग पॉइंट इसका तकरीबन यहाँ पर है, और इसके बाद इसको रिसाइज़ करते हैं, ठीक है। वैनिशिंग पॉइंट थोड़ा सा ऊपर है इसका, यहाँ पर। So I think this is the right image for our composite. इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो लाइटिंग होती है कि लाइट्स को किस तरह से एडजस्ट किया जाए। आपने सिर्फ होराइजन लाइन को नहीं देखना, बल्कि आपने उसकी लाइट्स को भी देखना है कि उसकी लाइट्स बहुत परफेक्ट होनी चाहिए या सिमिलर होनी चाहिए, ताकि आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े जो आप ऑब्जेक्ट्स बाहर से मूव कर रहे हैं। तो this is the overall thing कि images किस तरह पिक की जाएँ और उनको किस तरह से आप एडजस्ट करके देख सकते हैं कि which image is perfect for your composite. So इसकी प्रैक्टिस करें, डिफरेंट images को उठा के देखें, उनको रफ सा क्रॉप करें, प्लेस करके देखें दैट हाउ इट लुक्स, और उसके बाद we can proceed to the next lesson. See you in the next lesson. Thank you so much.